कहीं नर्म हो, कहीं गर में लहसे में लोगों को नाइट कर्फिउ का पालन कराने की अपील की गए कानपुर में लगातार कोरोना संक्रमल के मामले बढ़ने से पृशासांग चिर्थी थे संक्रमल को कम करने की हर कवायत पुलिस वह पृशासांग कर रही है गुरुवार को सनीकमा चौकी प्रभारी ने रात आठ बजे लाओड स्पीकर के माध्यम से दुकानदारों अच्छ श्वेत्रिये लोगों को संदेश दिया कि नाइट कर्फ्यू को प्रभावी दिंग से लागू कर दिया गया है कानपुर जिला धिकारी महोदे ने रात री दस बजे की जगा रात री आठ बजे से सुबह साथ बजे तक कर्फ्यू लगाने के आदेश दिये हैं इस इकरा में सनीकमा चौकी प्रभारी पंकस सिंग ने काली में लाओड स्पीकर बंधवा गया श्रेत्र का भ्रमल किया और लाओड स्पीकर के मादें से लोगों को नाइट कर्फ्यू का पालन करने की अपील की आज शक्ता नुसार कहीं नर्मतो कहीं गर्मे लहजे में सनीकमा चौकी प्रभारी पंकस सिंगे लोगों को समझाया कि नाइट कर्फ्यू प्रभावी रूप से रागू करतिया केया है सभी लोग अपने घरों में रहें अनावश्यक अपने घरों से बाहर ना निकले लोगों से कोवीड नेमों का पालन करने की भी अपील की सनीकमा चौकी स्मीवाच शेत्र के अन्ना जो रहा सनीकमा काशी राम कॉलूनी डबल स्टोरी वाने जगहों पर लाओड स्पीकर बंधी गाली के बाध्यम से नाइट कर्फ्यू का पालन करने की अपील की गे शीवा माथूर की रिपॉक्ट पालन करने की अपील